नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का C.L. Academy के इस ऑनलाइन महामंच पर। हरियाणा CET के जितने भी लोग CET एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए एकेडमी ने टेस्ट सीरीज लॉन्च की हुई है फ्री ऑफ कॉस्ट। किसी भी एकेडमी या किसी भी लाइब्रेरी में पढ़ने वाला विद्यार्थी इस टेस्ट सीरीज का लाभ उठा सकता है। अगर वो नवंबर में CET के एग्जाम में चाह रहा है कि उसका एग्जाम क्लियर हो, तो उसके लिए हम लोगों ने लगभग तेरह टेस्ट लॉन्च किए हुए हैं जो CET के एग्जाम से पहले आपके हो चुके होंगे। तो आप में से किसी भी स्टूडेंट ने जो इस समय सेशन को देख पा रहा है और अभी तक एक भी टेस्ट नहीं दिया है, तो भैया आपके पांच टेस्ट निकल चुके हैं। बाकी के जो टेस्ट बचे हुए हैं उनको आप अप्लाई कर सकते हैं, दे सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस नहीं है। टाइमिंग रहता है एक से लेकर ढाई बजे तक का, एक दिन छोड़कर एक दिन अल्टरनेट डेज पर ये टेस्ट आपके लिए जाते हैं। हर वीक ट्यूसडे मंगलवार, थर्सडे गुरुवार, सैटरडे शनिवार, इन तीनों दिन आपका टेस्ट लगता है। उसका ANALYSIS भी कराया जाता है, फैकल्टीज जो है वो डाउट्स भी आपको कराती हैं जो भी आपके पेपर में डाउट्स हैं। तो काफी बच्चे इस चीज का लाभ उठा रहे हैं। आप लोग भी अगर अभी तक पेपर ना दे पाए तो आगे वाले पेपर आपके मिस नहीं होने चाहिए। एकेडमी आकर के कभी भी आप टेस्ट दे सकते हैं। टाइमिंग रहता है एक से लेकर ढाई बजे तक का। जहां भी आप पढ़ रहे हैं वहां से आप फ्री हो चुके होंगे, आकर के आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं बिना किसी चार्जेस के। तो मैं आपको मैथ्स के पेपर का सॉल्यूशन करा रहा हूं, जो हरियाणा CET का जो हम लोग पेपर ले रहे हैं उनके अंदर मैथ्स के जो टेन क्वेश्चंस आते हैं उनका सॉल्यूशन मैं कराऊंगा। तो आज इस सॉल्यूशन के अंदर पेपर वन और पेपर टू जो आपके हुए थे उनका सॉल्यूशन आपको मिलने वाला है। इसी तरीके से अब तक जितने भी पेपर्स हो चुके हैं उन सभी का ANALYSIS मैथ्स का आपको मिलेगा, जिससे कोई भी अगर आपका डाउट है, मान लीजिए दस में से नौ क्वेश्चन आपसे हुए और एक क्वेश्चन भी अगर आपसे नहीं हुआ है तो उसका ANALYSIS देखने के बाद आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो फटाफट से ANALYSIS को देखिएगा, शेयर भी कीजिएगा, और जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं की है वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें, जिससे कि बचे हुए पेपर्स वो तरीके से दे पाए। तो फटाफट से पहला क्वेश्चन ये था आपके पहले पेपर का, जो फर्स्ट पेपर था हरियाणा CET की टेस्ट सीरीज का, उसका पहला क्वेश्चन मैथ्स का ये था कि सेवन की पावर नाइनटीन प्लस टू को छह से भाग देने पर शेष क्या बचेगा। देखिए इस ANALYSIS में थोड़ा हम लोग फास्ट चलेंगे क्योंकि बिल्कुल बेसिक से हर एक चीज को मैं बताऊंगा, टाइम लगेगा। मैं वो अप्रोच आपको बताने वाला हूं जिस अप्रोच से ये क्वेश्चन आपको पेपर में करना चाहिए था। तो सेवन की पावर नाइनटीन प्लस टू को छह से डिवाइड करना है, रिमाइंडर क्या आएगा आप मुझे बताइए। सात में आप छह से भाग लगाओगे, सात में आप छह से भाग लगाओगे कितना शेषफल बचेगा? शेषफल बचेगा एक। छह का भाग केवल एक बार जाएगा, रिमाइंडर यानी कि शेषफल एक बचेगा, उसकी पावर उन्नीस है, प्लस में दो है, बटे में छह। अच्छा बताइए एक की पावर उन्नीस क्या होता है? एक की पावर उन्नीस होता है एक।
प्लस दो बटे छह, दो और एक आपका तीन आ गया, तीन बटे छह। तो तीन में अगर आप छह का डिवाइड करेंगे तो शेषफल आपका तीन ही आएगा। किसी भी ध्यान रखिएगा, किसी भी छोटी संख्या में बड़ी संख्या से भाग लगाया जाए तो शेषफल हमेशा छोटी संख्या ही आएगी। अगर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि 11 में 13 का भाग देने पर क्या शेष बचेगा, तो आप कहेंगे सर पूरा की पूरा 11 ही शेष बच जाएगा, क्योंकि 11 में 13 का भाग तो जाता ही नहीं है। सेम केस यहां पर है, तीन में अगर आप 6 का डिवाइड दोगे तो तीन में 6 का भाग नहीं जाएगा, इसका मतलब पूरा की पूरा तीन जो है वो बच जाएगा। तो रिमाइंडर क्या आएगा, तीन आएगा। तो क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए था तीन। जितने भी लोगों ने तीन आंसर दिया था वो सभी लोग राइट थे। अगले क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। इस डाटा को आपको सॉल्व करना बड़ा आसान सा डाटा है। Root eight minus root four minus root two, इसकी वैल्यू क्या आएगी? देखिए root eight minus root four minus root two. आप मुझे बताइए रूट एट, आठ को मैं चार इंटू दो लिख सकता हूं। आठ को मैंने चार इंटू दो इसलिए लिखा है जिससे कि कम से कम चार तो बाहर आए। अच्छा रूट चार क्या होता है? दो होता है। रूट टू की वैल्यू नहीं पता तो रूट टू को हम लोग रूट टू ही मान के चल रहे हैं। अब आठ में से अगर चार बाहर आएगा तो क्या बन जाएगा? दो बन जाएगा। ये हो जाएगा दो रूट दो माइनस दो माइनस रूट टू। अब टू रूट टू में से रूट टू जाएगा तो क्या बचेगा? रूट टू बचेगा, minus two, root two minus two अपना आंसर है। रूट टू माइनस टू कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है। तो यही आपको टिक करना था। CET के पेपर का क्वेश्चन है, सेकंड नंबर क्वेश्चन, मैथ्स के अंदर पेपर वन का सॉल्यूशन चल रहा है। इस ANALYSIS में आपको पेपर वन पेपर टू दोनों का सॉल्यूशन मिलने वाला है। क्वेश्चन नंबर तीन देखिएगा। जो लोग देख पा रहे हैं, जिन लोगों ने पेपर अटेंड नहीं किया था किसी रीजन से, आप अभी इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करें। आप ये समझें कि ये पेपर आप लोग दे रहे हैं और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, तो आप मुझसे पहले आंसर देने की कोशिश कीजिए। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, फटाफट से पढ़ने एक बार क्या लिखा हुआ है। उन्नीस बटे तैतालीस प्लस में ये सब डाटा है। उन्नीस बटे तैतालीस की कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत है इसकी, पहले इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा। सॉल्व करें। कभी भी आपको एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन मिले, ये क्वेश्चन हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ सॉल्व होते हैं, क्योंकि ऊपर से तो सॉल्यूशन हो ही नहीं सकता। आप नीचे से सॉल्यूशन करते हुए जाएंगे और लास्ट में कुछ ना कुछ ऐसा बचेगा जो लास्ट में सॉल्व हो सकता है। तो क्या सॉल्व करेंगे देखिए, सबसे लास्ट की स्टेप पे फोकस करिए। सबसे लास्ट की क्या स्टेप है? One plus one by four, कितना आएगा ये? चार एकम चार और एक पांच बटे चार। तो ये डाटा आ गया आपका पांच बटे चार। अच्छा ये डाटा अगर पांच बटे चार आ रहा है तो मैं कह सकता हूं कि जो चार है ये ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, चार ऊपर शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा ये चार बटे पांच। समझना एक बार, one divide by two plus one divide by three plus ये जो पांच बटे चार था ये उल्टा हो गया तो ये हो गया चार बटे पांच। अब इस क्वेश्चन का आंसर उतना जल्दी आएगा जितना जल्दी आप कैलकुलेशन कर लेंगे, क्योंकि तरीका यही है। अच्छा, पांच इंटू तीन कितना होता है? पंद्रह, पांच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, तो ये पूरा हो गया सर आपका उन्नीस बटे पांच। अगर ये उन्नीस बटे पांच हो चुका है तो पांच ऊपर शिफ्ट होगा, तो one divide by two plus five by nineteen, ये आ गया पांच बटे उन्नीस। अगली स्टेप क्या होनी चाहिए बताइए? उन्नीस दूनी अड़तीस और पांच तैतालीस, तो ये पूरा डाटा आ गया आपका तैतालीस बटे उन्नीस। जब ये रिवर्स होगा तो ये आ जाएगा आपका उन्नीस बटे तैतालीस, यानी कि इस पूरे सर्किल के अंदर जो डाटा बंद है उसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है? उन्नीस बटे तैतालीस, और एक उन्नीस बटे तैतालीस आपका पहले से है, तो उन्नीस बटे तैतालीस प्लस उन्नीस बटे तैतालीस जुड़ने पे कितना आएगा? अड़तीस बटे तैतालीस, क्योंकि तैतालीस ऑप्शन आ चुका है, उन्नीस प्लस उन्नीस कितना आएगा? अड़तीस आएगा। कोई दिक्कत तेरे को? कोई दिक्कत नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चार, फटाफट से आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर चार, जो लोग कर चुके हैं उनका तो आंसर हटा हुआ होना चाहिए, क्योंकि पेपर दे चुके हैं हम लोग, पेपर दे चुके हैं तो जनरली चीजें याद हो जाती हैं काफी बार। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन ये कह रहा है कि वह अधिकतम संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या वो कौन सी हो सकती है जिसको यदि 5834 में से घटाने पर जो नंबर मिलेगा वो 20 का भी मल्टीपल होना चाहिए, 28 का भी, 32 का भी और 35 का भी। तो 5834 में से मैंने किसी संख्या को माइनस किया, x मैंने माइनस किया, x के बारे में पता करना है। माइनस करने के बाद जो डाटा आएगा उसमें 20 का भी भाग जाना चाहिए, 28 का भी जाना चाहिए, 32 का भी जाना चाहिए और 35 का भी। कैसे करेंगे भाई? बड़े से बड़ा नंबर आपको निकालना है, क्या किया जाए बताओ? एलसीएम वेलसीएम का टाइम नहीं है हमारे पास, सुनो मेरी बात। 5834 में से क्या माइनस करूं कि नंबर 20 का मल्टीपल आ जाए? सबसे आसान चेक करना किसके लिए? 20 के लिए। अच्छा, 20 का भाग किसमें जाएगा? 20 का भाग उसी में जाएगा जिसके लास्ट में जीरो। 20 का भाग उसी में जाएगा जिसके लास्ट में जीरो। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसको अगर मैं 5834 में से माइनस करूं तो लास्ट में जीरो आ जाए? 1120 तो हो नहीं सकता, 1120 को माइनस करेंगे तो लास्ट में 4 आएगा, और लास्ट में अगर 4 आ गया तो वो नंबर 20 का मल्टीपल नहीं हो सकता। 5200 भी नहीं हो सकता, 5200 को माइनस करेंगे तो भी लास्ट में 4 बचेगा। अच्छा, 5600 भी नहीं हो सकता तो भी लास्ट में क्या बचेगा? 4। ये आंसर आएगा 4714, क्योंकि 4714 को अगर मैंने माइनस किया तो 4 में से 4 जाएगा, लास्ट में क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। जितनी देर में आप सोचोगे ना, एलसीएम लेना तो दूर, सोचोगे कि एलसीएम लेना है, उतनी देर में तो पड़ोसी ने आंसर लगा दिया 4714।
तो मैं आपको क्या कह रहा हूं, मैं आपको ANALYSIS इसलिए करा रहा हूं जिससे कि मैं बता पाऊं कि ये क्वेश्चन पुराने एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कोई मैंने नहीं बनाया है, ये क्वेश्चन खुद एग्जाम्स में आया हुआ क्वेश्चन है। तो एग्जामिनर इस क्वेश्चन के थ्रू देखना चाह रहा था कि कौन लोग थोड़ा कॉमन सेंस ला के सीधे आंसर टिक कर देते हैं। भाई दिक्कत क्या आ रही है इस मेथड में? इस मेथड में दिक्कत कुछ भी नहीं है। आप एलसीएम ले पा रहे हो उससे पहले तो आपने देख लिया एक ही नंबर ऐसा है जिसके लास्ट में क्या आ रहा है, चार आ रहा है, जिसको माइनस करने पे लास्ट में क्या बच रहा है, जीरो बच रहा है। तो आंसर क्या आएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी आ रहा है। आ रहा समझ? और जब एग्जामिनर को चेक करने होते हैं ना आपके बेसिक्स, तो वो चारों के चारों ऑप्शन ऐसे सेट करेगा जिसको माइनस करने पे क्या है, जीरो आए, तब वो आपके बेसिक चेक करना चाहेगा। अभी वो आपका कॉमन सेंस चेक करना चाह रहा है, जानबूझ के उसने एक ही ऐसा ऑप्शन दिया है जिसको माइनस करने पे लास्ट में क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो ये अप्रोच आपको समझनी पड़ेगी, क्योंकि एग्जाम में मायने नहीं रखता है कि आपने क्वेश्चन कैसे किया है, मायने रखता है कि आपने कितना जल्दी किया है, कितना सही किया है। अगला क्वेश्चन देखिए फटाफट से एक बार। नेक्स्ट, एक मकड़ी एक घंटे में एक पोल के साढ़े बासठ परसेंट ऊंचाई तक चढ़ती है। साढ़े बासठ परसेंट, सबसे पहली बात आपको पता होना चाहिए, साढ़े बासठ किसी भी नंबर का पांच बटे आठ होता है। एक बटे आठ होता है आपका कितना, साढ़े बारह। एक बटे आठ की वैल्यू होती है साढ़े बारह। साढ़े बारह परसेंट का मतलब होता है किसी भी नंबर का एक बटे आठ। और अगर मैं साढ़े बासठ जानना चाहूं तो साढ़े बासठ इसका पांच गुना है, इसका मतलब ये हो जाएगा पांच बटे आठ। परसेंटेज के कॉन्सेप्ट है ये। और अगले में वह शेष ऊंचाई का साढ़े बारह, देखो साढ़े बारह यहां आ गया, साढ़े बारह का मतलब हो गया एक बटे आठ। पोल की ऊंचाई कितनी है? पोल की ऊंचाई है 192 मीटर। तो आपसे पूछा गया कि दूसरे घंटे में उसने कितनी ऊंचाई चढ़ी। तो आप देखिए पहले घंटे में कितनी ऊंचाई चढ़ रही है, पहले घंटे में 192 का साढ़े बासठ यानी कि पांच बटे आठ, आठ से कैंसिल करेंगे आप लोग, आठ दूनी सोलह, तीन बचेगा, आठ चौक बत्तीस, चौबीस पंजे एक सौ बीस, एक सौ बीस मीटर वो चढ़ चुका है या चढ़ चुकी है शुरुआत के एक घंटे के अंदर। बाद में अगले घंटे में क्या हो रहा है, अगले घंटे में आपसे बोल रहा है कि शेष का, शेष का साढ़े बारह परसेंट। तो आप मुझे बताएंगे शेष कितना बचेगा, एक सौ बानवे में से एक सौ बीस चढ़ा जा चुका है, कितना बचा, बहत्तर। तो बहत्तर का एक बटे आठ, बहत्तर का एक बटे आठ कितना आएगा, नौ आएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है। कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं था कि आप करना चाहें और आपसे ना हो, बस थोड़ा सा इंफॉर्मेशन हमें, बेसिक्स तो हमें क्लियर होने चाहिए। इतना भी आसान पेपर आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है कि देखते आप लोग टिक कर दें क्वेश्चन के आंसर को। तो साढ़े बासठ कितना होता है, पांच बटे आठ, और उसके बाद मैंने पांच बटे आठ निकाला, एक सौ बीस आया, बचा कितना बहत्तर, उसका साढ़े बारह, साढ़े बारह मतलब एक बटे आठ, बहत्तर का एक बटे आठ कितना आ गया, नौ आ गया। चलो एक तरीका तो ये है, और क्या तरीका हो सकता है इस क्वेश्चन का?
सुनिएगा, और एक तरीका ये हो सकता है, हमें जब पता ही है कि सर साढ़े बासठ का मतलब पांच बटे आठ होता है, इसका मतलब आठ में से पांच दूरी तय की जा चुकी है। आठ में से अगर पांच दूरी तय की जा चुकी है, कितनी दूरी बची? तीन बटे आठ। और तीन बटे आठ का यानी कि शेष का कितना परसेंट? साढ़े बारह, यानी कि फिर से एक बटे आठ। तो यह आ गया आपका तीन बटे चौसठ। तो आपको तो तीन बटे चौसठ निकालना था किसका? वन नाइनटी टू का। वन नाइनटी टू चौसठ से तीन बार कैंसिल होगा, तीन इंटू तीन कितना आ गया? नौ आ गया। अब इससे फास्ट नहीं हो सकता भाई, ये बिल्कुल सबसे कम टाइम वाला तरीका है जिसमें आपको वो एक सौ बीस वगैरह निकालने की जरूरत नहीं पड़ी। साढ़े बासठ का मतलब होता है पांच बटे आठ। पांच बटे आठ का मतलब है कि आठ में से पांच मीटर की दूरी तय हो चुकी है, तो बचा कितना? तीन। तीन बटे आठ बचा हुआ है। शेष का साढ़े बारह, तीन बटे आठ है आपका शेष, उसका साढ़े बारह यानी कि फिर से एक बटे आठ, तीन बटे चौसठ आ गया। वन नाइनटी टू का जब मैं तीन बटे चौसठ निकालूंगा, नौ मीटर क्वेश्चन का आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जल्दी से आंसर दो भाई क्वेश्चन नंबर छह का। बैठ रहे से काम नहीं चलेगा, जो लोग बैठे हुए हैं वो लोग आंसर निकालना स्टार्ट करें। चलो भाई क्वेश्चन नंबर सिक्स, आंसर निकालिए। ऐसे बैठ, ऐसे बैठे दूरदर्शन चल रहा। एक व्यक्ति दस रुपए प्रति कप की दर से सौ कप खरीदता है, रास्ते में बीस कप जो है वो टूट जाते हैं, बचे हुए कपों को ग्यारह रुपए प्रति कप की दर से बेच देता है, तो उसकी प्रतिशत हानि कितनी है, कितने परसेंट का उसको लॉस होगा, जल्दी बताइएगा एक बार। हानि या लाभ का पता लगता है कि आपने खर्चा कितना किया, आपको मिला कितना। खर्चा कितना किया है आपने, खर्चा आपने कितना किया देखिए, दस रुपए प्रति कप की दर से सौ कप खरीदता है तो सौ इंटू दस कितने हो गए, हजार रुपए का खर्चा हो गया। अच्छा आपको मिला कितना, खर्चा होता है आपका सीपी, बेचने पर पैसे कितने मिले, बीस कप तो टूट ही गए, सौ में से बीस के कितने बचे, अस्सी। अस्सी कपों को ग्यारह रुपए के हिसाब से बेच दिया, आठ सौ अस्सी आ गया। तो सर हमारा खर्चा हुआ था हजार रुपए का, हमें मिले केवल आठ सौ अस्सी, हम लोग एक सौ बीस रुपए के लॉस में चले गए। एक सौ बीस का लॉस किस पे हुआ, हजार पर, क्योंकि लाभ और हानि किस पे होते हैं हमेशा, लाभ और हानि हमेशा सीपी पे होते हैं। इसका मतलब ये सब कुछ कैंसिल हो गया, बारह परसेंट ऑप्शन नंबर डी। कोई दिक्कत आ रही है इसमें? इसमें क्या दिक्कत आएगी ना, बारह परसेंट हानि हो रही है। चलो भाई फटाफट से ब्याज का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन। वह राशि ज्ञात कीजिए जिस पर डेढ़ वर्षों के लिए दस परसेंट की दर पर अर्धवार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि सीआई और साधारण ब्याज यानी कि एसआई का अंतर दो सौ चौवालीस रुपए है। आपसे पूछा गया है कि वह प्रिंसिपल आपको पता करना है। देखो मैं आपको एक बात बता देता हूं, जब भी आपको किसी क्वेश्चन में हाफ ईयरली अर्धवार्षिक वाला शब्द मिलता है तो अर्धवार्षिक का मतलब होता है कि रेट तो हो जाएगी आधी। आपके हिसाब से क्वेश्चन में दस है, पर दस का आधा कितना होगा, पांच परसेंट हम लोग काम में लेंगे। और टाइम हो जाता है सर डबल, टाइम अभी तो है तीन बटे दो यानी कि डेढ़, इसका डबल करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन साल आ जाएगा। ये बात समझ में आ रही है क्या? ये बात मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है और आप में से जितने लोगों ने पेपर दिया होगा, मैं मान के चल रहा हूं आपको ये बात पता होगी और पता होती है, ऐसी कौन सी बड़ी बात है भाई। अर्धवार्षिक का मतलब रेट आधी और समय का डबल। ऐसे एक केस होता है त्रैमासिक, क्वार्टरली जिसे हम बोलते हैं। त्रैमासिक वाले केस में क्या होता है, रेट हो जाती है एक चौथाई और समय क्या हो जाता है आपका चार गुना। तो अभी अर्धवार्षिक बोल रहा है तो रेट हो जाएगी पांच परसेंट, टाइमिंग तीन साल। अंतर कितना दिया हुआ है आपको दो सौ चौवालीस। तो आपको यह पता होना चाहिए तीन साल का जो अंतर होता है, तीन साल का डिफरेंस में ऑफलाइन क्लास में ये बात बहुत बार पढ़ा चुका हूं। तीन साल के डिफरेंस का एक फॉर्मूला होता है पी इंटू आर बटे सौ का स्क्वायर इंटू आर प्लस तीन सौ बटे सौ। हालांकि बिना फॉर्मूले के भी क्वेश्चन आ जाएगा, आप रेट को फ्रैक्शन में चेंज करके ये सब चीजें कर सकते हैं, पर आपको नीड नहीं है। तो आप सुनिएगा एक बार, अंतर होता है पी इंटू आर बटे सौ का स्क्वायर इंटू में आर प्लस तीन सौ बटे सौ। तो बोलना है जल्दी चालू करते हैं, बंद हो जाएगा। करो आप लोग करो। चलिए पी इंटू आर बटे सौ का स्क्वायर, अंतर आपका दिया हुआ है एक सौ चौवालीस, सॉरी दो सौ चौवालीस। प्रिंसिपल आपको पता करना है। रेट कितने परसेंट है, पांच, पांच बटे सौ, पांच बटे सौ कितना आएगा एक बटे बीस, और एक बटे बीस का जब मैं स्क्वायर करूंगा तो एक बटे चार सौ। आर प्लस तीन सौ, पांच और तीन सौ जुड़ने पे कितने होंगे तीन सौ पांच, डिवाइड में कितना आ गया सौ आ गया। अब जरा काटिए इसको, किससे कटेगा, इकसठ से कट जाएगा चार बार, इकसठ से चार बार और इकसठ से पांच बार कैंसिल हो गया। पांच से सौ जो है वो बीस बार कैंसिल होगा, ऊपर कुछ नहीं बचा हुआ, सब कुछ इधर आएगा। चार सौ इंटू चार कितना आएगा सोलह सौ, सोलह सौ इंटू बीस बत्तीस हजार। ऑप्शन नंबर सी। कैलकुलेशन आप कर लेंगे, अपना काम था बस फॉर्मूला आपको बताना, आपको ये पता होना चाहिए तीन साल का अंतर इस तरीके से हम लोग निकालते हैं। ये नोट कर लीजिएगा भाई, इस पे बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तीन साल का अंतर होता है पी इंटू आर बटे सौ का स्क्वायर इंटू में आर प्लस तीन सौ बटे सौ। अच्छा, दो साल के अंतर के लिए फॉर्मूला क्या होता है, दो साल का अंतर होता है केवल पी इंटू आर बटे सौ का स्क्वायर। ये होता है आपका दो साल का डिफरेंस। तीन साल का डिफरेंस आएगा तो एक स्टेप एक्स्ट्रा आएगी, आर प्लस तीन सौ बटे सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पढ़ो, इंग्लिश लैंग्वेज आपने पढ़ ली होगी, अभी आप क्वेश्चन को यहीं से पढ़ना स्टार्ट करें। आठवां क्वेश्चन जल्दी से पढ़िए एक बार। कारखाने में काम करने वाले कुशल कामगार, अकुशल कामगार और क्लर्कों का अनुपात है आठ अनुपात पांच अनुपात एक। उनकी इनकम का भी रेशो दिया हुआ है। अब आपसे बोल रहा है कि प्रत्येक दिन का कुल वेतन इकतीस सौ अस्सी रुपए है, तो प्रत्येक वर्ग के कामगारों को प्रत्येक दिन मिलने वाली राशि कितनी है। देखिएगा एक बार, इनकी संख्या का अनुपात मैं लिख देता हूं पहले एक बार। संख्या का रेशो है सर आठ अनुपात पांच अनुपात एक, और इनकी इनकम का रेशो आय का अनुपात है आपका पांच अनुपात दो अनुपात तीन। तो मैं अगर पता करना चाहूं कि टोटल इनकम कितनी हो रही है, तो आप कहेंगे सर ये आठ लोग हैं, पांच रुपए कमाता है पर बंदा, आठ पंजे कितने हो गए चालीस, चालीस तो आपको यहां से मिल गए मल्टीप्लाई करने पे। अच्छा यहां से मिलेंगे पांच दूनी दस, यहां से मिलेंगे तीन एकम तीन, तो आपके हिसाब से इनकम होनी चाहिए चालीस और दस पचास, पचास और तीन कितने हो गए तिरपन। तो आपके हिसाब से जो इनकम हो रही है वो हो रही है तिरपन, और क्वेश्चन के हिसाब से जो इनकम है वो कितनी है इकतीस सौ अस्सी। तिरपन की वैल्यू इकतीस सौ अस्सी है, तो एक का मान क्या हो जाएगा साठ हो जाएगा। तिरपन इंटू छह होता है तीन सौ अट्ठारह, एक की वैल्यू क्या आ गई साठ आ गई, एक की वैल्यू साठ आ गई। तो प्रत्येक के हिसाब से कितनी कितनी इनकम हो रही है, तो आप कहेंगे सर पहला जो हिस्सा था वो आठ इंटू पांच चालीस कमा रहा था, तो आपको पता है कि एक का मान साठ है तो चालीस का मान चालीस इंटू साठ कितना आएगा चौबीस सौ आएगा। चौबीस सौ दो ऑप्शन में बी और सी। आगे चेक करेंगे, यहां से इनकम हो रही है पांच इंटू दो दस, एक का मान साठ आ रहा है, दस का मान छह सौ आएगा, छह सौ और चौबीस सौ वाला एक ही ऑप्शन है सी। आप चाहें तो फिर इसको भी तसल्ली के लिए चेक कर लें, तीन इंटू एक कितना आएगा तीन, साठ इंटू तीन कितना आ जाएगा एक सौ अस्सी। तो ये इनकम आ चुकी है चौबीस सौ, छह सौ और एक सौ अस्सी। तो दिखने में जितना ऐसा क्वेश्चन लग रहा था ऐसा क्वेश्चन था नहीं, बस आपको टोटल इनकम निकाल के बराबर करनी थी। एक की वैल्यू आ गई, एक की वैल्यू आने के बाद आप अलग अलग इनकम निकाल सकते हैं। यहाँ पर बीस का कोई काम नहीं है। कोई कहे कि सर ये अकुशल कामगार बीस है, इसका क्या मतलब है, इसको कोई काम में लेने की नीड नहीं है। अब ये चाहे बीस हो चाहे दो सौ हो, क्वेश्चन के आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नौ, पहले पेपर का नवा क्वेश्चन है। दस क्वेश्चन आपके हर पेपर में आते हैं मैथ्स के। दो रेलगाड़ियां समानांतर पटरियों पर समान दिशा में चल रही हैं, उनकी चाल है पैंतालीस और चालीस है। पैंतालीस मिनट के बाद उन दोनों ट्रेनों के बीच दूरी कितनी होगी? देखिए दो रेलगाड़ियां समानांतर और समान दिशा में, सेम डायरेक्शन है, एक की स्पीड है पैंतालीस और एक की स्पीड है चालीस। आपसे पूछा गया पैंतालीस मिनट के बाद उनके बीच में दूरी कितनी होगी। समय दूरी चाल में आपने पढ़ा होगा, दूरी निकालने के लिए एक फॉर्मूला हम लोग काम में लेते हैं, दूरी बराबर समय इंटू चाल। यही बेसिक फॉर्मूला होता है, डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम, दूरी बराबर समय इंटू चाल। दूरी पता करनी है। सबसे पहली बात स्पीड की अगर मैं बात करूं तो आपको यह रूल बिल्कुल पता होगा कि कोई भी दो वस्तुएं या दो व्यक्ति अगर समान दिशा में जा रहे हैं तो उनकी चालें माइनस होती हैं। समान दिशा में जो रिलेटिव स्पीड सापेक्ष चाल आती है वो माइनस करने पे आती है। तो 45 और 40 का अंतर कितना आ गया, पांच आ गया। हमें डिस्टेंस निकालनी है और वो भी किलोमीटर में निकालनी है। तो चाल तो आ गई पांच, समय कितना है 45 मिनट है। मिनट को घंटे में चेंज करने के लिए 60 से भाग लगा देंगे, तो पांच इंटू पैंतालीस बटे साठ। पैंतालीस के बटे में साठ क्यों आया? क्योंकि 45 मिनट दिया हुआ है, जबकि स्पीड है किलोमीटर पर आवर, घंटे के अंदर है, तो मिनट को घंटे में चेंज करना है, साठ से डिवाइड करेंगे। अब काटो भैया इसको, पंद्रह ती पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, ऊपर आ गया पंद्रह, नीचे आ रहा है चार, पंद्रह बटे चार किलोमीटर। पंद्रह बटे चार किलोमीटर का मतलब चार का भाग पंद्रह में तीन बार जाता है, तीन किलोमीटर से ऊपर आएगा और उसके अलावा तीन बचेगा तो साढ़े सात सौ बचेगा, तीन किलोमीटर साढ़े सात सौ मीटर। चेंज कर लीजिएगा, तीन किलोमीटर साढ़े सात सौ यानी कि पौने चार किलोमीटर के आसपास अपना आंसर। ये पांच कैसे आया? दूरी बराबर चाल इंटू समय होता है, चाल कितनी हो जाएगी पांच, क्योंकि सेम डायरेक्शन है। अच्छा यही अगर अपोजिट डायरेक्शन होती तो चालें क्या हो जाती, ऐड हो जाती, बस इतना फर्क पड़ेगा। चलिए पहले पेपर का आखिरी क्वेश्चन, तीन समान क्षमता वाले जिन भी क्लासेस में रेशो चल रहा है या हो चुका है उन लोगों को भाई इस क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बताओ फटाफट से एक बार। तीन समान क्षमता वाले कंटेनर हैं और इनमें रेशो दिया हुआ है सल्फ्यूरिक एसिड और पानी का तीन अनुपात दो। पहले वाले में रेशो दिया हुआ है तीन अनुपात दो, सेकंड वाले में क्या रेशो दिया हुआ है, सेकंड वाले में रेशो दिया हुआ है सात अनुपात तीन, तीसरे वाले में क्या रेशो दिया हुआ है ग्यारह अनुपात चार। ये तीनों कंटेनर के अंदर रेशो है, तीनों को मिक्स करने के बाद क्या रेशो हो जाएगा ये पूछा गया। तीनों को अगर मैंने मिक्स कर दिया तो मिक्स करने के बाद रेशो क्या होगा, फटाफट से बताओ भी क्या करना है इस क्वेश्चन में। जब भी हम लोग कंटेनर वाले क्वेश्चंस पढ़ते हैं एग्जाम के अंदर, जब भी मिक्स करने की बात चलती है तो मिक्स करने से पहले इन सभी का एडिशन सेम बनाना बहुत जरूरी है। तो इनका एडिशन देखिए सेम नहीं है, इसका एडिशन आ रहा है पांच, इसका आ रहा है दस, इसका आ रहा है पंद्रह। पांच, दस और पंद्रह का एलसीएम होता है तीस, सभी को तीस बनाया जा सकता है। तो पांच को अगर मुझे तीस बनाना है छह से मल्टीप्लाई, दस को तीस बनाना है तीन से मल्टीप्लाई, पंद्रह को तीस बनाना है दो से मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा छह तीन अठारह, छह दूनी बारह, तीस आ चुका है। इसके अलावा ये देखिएगा सात तिया इक्कीस, तीन तिया नौ, ये भी तीस आ चुका है। ग्यारह दूनी बाईस, चार दूनी आठ, ये भी कितना आ चुका है तीस। तो सभी का एडिशन सेम हो गया। एडिशन सेम बनाने के बाद एक जैसी क्वांटिटी को एक जैसी क्वांटिटी में आपको ऐड करना है। तो सल्फ्यूरिक एसिड सल्फ्यूरिक एसिड में ऐड होगा अट्ठारह और बाईस कितने हो गए चालीस, और इक्कीस कितने हो गए इकसठ हो गए। तो इकसठ तो हो गया सल्फ्यूरिक एसिड। पानी कितना होगा भाई बारह और नौ, इक्कीस और आठ। कौन सा ऑप्शन है? ए ऑप्शन है, इकसठ अनुपात इकतीस उनतीस, ये क्वेश्चन का आंसर है। अभी कोई दिक्कत? तो ये आपका पहला पेपर था जो टेस्ट सीरीज का हम लोगों ने कंडक्ट कराया था। फर्स्ट पेपर में दस क्वेश्चंस आए थे मैथ्स के अंदर। अभी हम लोग लगातार आगे के दस क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे जो PAPER 2 में थे। तो उसको मैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह बोल रहा हूं। ग्यारह का मतलब सेकंड पेपर का पहला क्वेश्चन। पढ़ो भाई। अब मेरे आंसर आने से पहले भी आंसर आना चाहिए आप लोगों का। जिन्होंने सॉल्व नहीं किया था क्वेश्चन अभी सॉल्व करें।
एक छात्र को किसी भिन्न का तीन बटे पांच ज्ञात करने के लिए कहा गया, तीन बटे पांच ज्ञात करने के लिए कहा गया, लेकिन भूलवश गलती से उसने भिन्न को तीन बटे पांच से भाग दे दिया। तो इस प्रकार प्राप्त परिणाम सही परिणाम से बत्तीस बटे पिचहत्तर अधिक है। तो आपसे पूछा गया सही परिणाम कितना है, सही परिणाम कितना है, कैसे? देखो, एक भिन्न का तीन बटे पांच ज्ञात करने के लिए कहा गया। एक काम करते हैं, मैंने भिन्न को एक्स मान लिया, भिन्न को मैंने क्या मान लिया, एक्स मान लिया। कुछ लोग कह रहे थे सर ये क्वेश्चन गलत है, क्योंकि वो लोग केवल एक्स की वैल्यू निकाल करके आंसर चेक कर रहे थे, पर मैं बताऊंगा क्वेश्चन में क्या पूछा है। भिन्न को मैंने एक्स माना, तो आपसे कहा गया भिन्न का तीन बटे पांच निकालना है, तो यह आ गया तीन एक्स बटे पांच। पर उसने गलती से क्या किया, उसने गलती से तीन बटे पांच से भाग दे दिया। जब आप x के अंदर तीन बटे पांच से भाग दोगे तो पांच चला जाएगा ऊपर, नंबर आ जाएगा पांच एक्स बटे तीन। पांच एक्स बटे तीन, तीन एक्स बटे पांच से ज्यादा आ रहा है। कितना ज्यादा आ रहा है, बत्तीस बटे पिचहत्तर, मतलब इनके बीच का जो अंतर है वो बत्तीस बटे पिचहत्तर है। यही कहना चाह रहा है क्वेश्चन में। सोल्व करें इसको, क्या एलसीएम आएगा इसका, इसका एलसीएम बोलो मुझे पंद्रह, तीन से पंद्रह पांच बार ये आ जाएगा पच्चीस एक्स, पांच से पंद्रह तीन बार ये आ गया नौ एक्स, पच्चीस में से नौ गए कितने बचे, सोलह एक्स बटे पंद्रह बराबर में बत्तीस बटे पिचहत्तर। तो यहां से अगर मैं x की वैल्यू निकालना चाहूं तो बत्तीस बटे पिचहत्तर इंटू सोलह बटे पंद्रह, उधर जाके पंद्रह बटे सोलह हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस, पंद्रह पांच पिचहत्तर, तो x आपका आ गया दो बटे पांच। ये x की वैल्यू आ गई। फिर कुछ लोग कह रहे थे सर दो बटे पांच ऑप्शन में नहीं है, दो बटे पांच ऑप्शन में अच्छा है नहीं है, होता तो हम सीधे दो बटे पांच के करके आ जाते, क्वेश्चन पढ़ते नहीं। आपसे पूछा गया है कि सही परिणाम क्या है, इसका मतलब उसने मुझसे कहा था कि आपको भिन्न का तीन बटे पांच निकालना है, यानी उसने मुझसे निकालने के लिए कहा था तीन बटे पांच ऑफ एक्स, ये उसने कहा था मुझसे निकालने के लिए, और यही सही परिणाम है। अभी तक हम लोगों ने केवल एक्स की वैल्यू निकाली है। एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, दो बटे पांच। तो एक्स की वैल्यू अगर मैं यहां पर दो बटे पांच रख दूं तो आंसर आ जाएगा तीन दूनी छह, पांच इंटू पांच पच्चीस। तो आंसर बिल्कुल राइट है भाई, जिसने भी लगाया था, छह बटे पच्चीस क्वेश्चन का आंसर है। आ रही बात समझ? एक्स क्या है, एक्स तो वो भिन्न है। अगर ये पूछता कि बताइए भिन्न का मान क्या है, तो कोई दिक्कत नहीं थी, दो बटे पांच आपका आंसर था और फिर दो बटे पांच ऑप्शन में होता भी। पर उसने पूछा था कि सही परिणाम क्या मिलेगा, तो परिणाम तो सही मिलेगा जब मैं तीन बटे पांच से उसको मल्टीप्लाई करूंगा, तो आंसर आपका आएगा छह बटे पच्चीस। सेकंड नंबर का क्वेश्चन सेकंड पेपर का, फटाफट से देखिए एक बार। Five plus two root six minus one upon five plus two root six, क्या करना है इसमें?
हम्म क्या करोगे तो सुनो क्या करना है, ध्यान देना। ये जो नंबर है रूट में five plus two root six, आपको क्या करना होता है, आपको देखना होता है दो के अंदर डाटा क्या दिया हुआ है, दो के मल्टीप्लाई में, दो के मल्टीप्लाई में छह दिया हुआ है, छह के ऐसे फैक्टर जिनको गुणा करने पे तो छह आए, जोड़ने पे पांच आए, तीन और दो, जोड़ने पे पांच आना चाहिए, गुणा करने पे छह आना चाहिए, तीन और दो। तो इसको मैं लिख सकता हूं रूट थ्री का स्क्वायर प्लस रूट टू का square plus two into root three into root two, और इसका चल रहा है अंडर रूट पूरे का। अब आप देखिए इसमें और इसमें कोई अंतर है ही नहीं, क्योंकि रूट तीन का स्क्वायर हो जाएगा तीन, रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा दो, तीन और दो पांच आपको यहां मिल गया, और टू इंटू रूट सिक्स, तो एक ही बात है, तो ये हो जाएगा root three plus root two, क्योंकि root three plus root two का होल स्क्वायर बनेगा, होल स्क्वायर से अंडर रूट क्या हो जाएगा कैंसिल, तो क्या बचा केवल root three plus root two. तो ये तो आगे पहली स्टेप आ चुकी है आपकी root three plus root two minus, अब इसका उल्टा है ना, जब भी आपको उल्टा करना हो तो बस सिंबल को चेंज कर दिया करो। अगर आपको प्लस वाले का उल्टा करना है तो माइनस हो जाएगा, माइनस वाले का उल्टा करना है तो प्लस हो जाएगा। ऐसा तभी होता है जब दोनों संख्याओं में अंतर एक का है। तो रूट तीन का स्क्वायर तीन होता है, रूट टू का स्क्वायर दो होता है, तीन और दो में अंतर कितने का आ रहा है, एक का आ रहा है। तो उल्टा करने के लिए प्लस की जगह माइनस, माइनस की जगह प्लस। अब मुझे बताइए कुछ कैंसिल हो रहा है क्या? रूट तीन प्लस का है, रूट तीन माइनस का कैंसिल हो जाएगा, रूट टू प्लस का है, ये भी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, two root two, root two plus root two कितना आएगा, two root two, option number A आपका आंसर है। कुछ आ रहा है समझ? टू रूट टू क्वेश्चन का आंसर आ गया, चेक कर लीजिएगा वापस। होल स्क्वायर आपको बनाना था। सिंप्लीफिकेशन का अगेन क्वेश्चन भाई, हर टाइप की वैरायटी वाले क्वेश्चन टेस्ट सीरीज में आपके डाले जा रहे हैं, जिससे कि कोई भी टाइप आपका छूटे ना, है ना, कोई भी क्वेश्चन रिपीट नहीं मिलेगा पूरे के पूरे तेरह टेस्ट के अंदर, जिससे कि हम लोग कवर कर पाए मैक्सिमम मैथ्स जो आपके एग्जाम में आ सकता है। सिंप्लीफाई कीजिए भाई एक बार। बोडोमास का नियम आपको पता होगा, पहले ब्रैकेट सॉल्व होते हैं, तो ब्रैकेट्स को सॉल्व करें। सबसे पहला ब्रैकेट ये है, इसको सॉल्व करना है। अच्छा one by three one by six दोनों माइनस के हैं, तो दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, तो ये आ जाएगा one by three one by six कितना आएगा, वन बाई टू, माइनस का वन बाई टू, और ये है डेढ़। अच्छा डेढ़ में से आधा गया एक बचा, डेढ़ में से आधा गया एक बचा, तो इस एक का एक बटे दो से मल्टीप्लाई करेंगे, कोई फायदा है? कोई फायदा नहीं है, एक बटे दो ही बचेगा। तो क्या बचा, एक सही एक बटे चार में से एक बटे दो माइनस हो रहा है, तो एक में से आधा घटा दो आधा बचा, आधा और एक बटे चार कितना आएगा, आधा और एक बटे चार कितना आएगा, तीन बटे चार। देखो मैं क्या कह रहा हूं सुन लो, सबसे पहले तो हमने इसको सॉल्व किया, इसको सॉल्व करने पे डाटा आया आपका वन, सॉल्व कर लिया। वन का मल्टीप्लाई जब एक बटे दो से होगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये लिखा हुआ है चार एकम चार और एक, पांच बटे चार माइनस एक बटे दो, ये मिडिल ब्रैकेट है भाई, मझला ब्रैकेट है। इसका एलसीएम चार आएगा, पांच माइनस दो ये आ जाएगा तीन बटे चार। तो ये सब कुछ सॉल्व होके पूरा के पूरा ये आ चुका है आपका तीन बटे चार, आ गया तीन बटे चार। क्या बचा है अब, तीन से एक बटे चार, चार तिया बारह और एक, तेरह बटे चार प्लस तीन बटे चार, तेरह और तीन कितना होता है सोलह, सोलह बटे चार का मतलब क्या हो गया, चार हो गया। तो ये पूरा की पूरा डाटा सॉल्व होने पे क्या आ गया, चार आ गया। तो साढ़े आठ में से हमें माइनस करना पड़ रहा है चार, साढ़े आठ में से चार माइनस करोगे साढ़े चार ही तो आएगा। ये ऑप्शन आपका आंसर है। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन था, बड़ा बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें मुझे नहीं लगता किसी भी स्टूडेंट ने, पढ़ने वाले ने कोई गलती की है भाई। ये क्वेश्चन था करने लायक, इसको करो। Forty number question, forty number question second paper का चौथा क्वेश्चन है। मान लिया जाए कि n कोई अधिकतम संख्या है जिससे तेरह सौ पांच, छियालीस सौ पैंसठ और उनहत्तर सौ पांच को भाग देने पर प्रत्येक स्थिति में बराबर शेषफल बचता है, तो n जो है उसके संख्या के अंकों का योग बताइए। जो n आएगा उसके संख्या के अंकों का योग। ऐसा क्वेश्चन जब भी आपके एग्जाम में आए सबसे पहले तो आप इन तीनों नंबर को देखो, ये तीनों नंबर कौन कौन से हैं। देखिए कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊंगा कभी जब लाइव क्लास होगी नंबर सिस्टम की, अभी तो आप समझो कि ऐसे क्वेश्चंस को एग्जाम में कैसे करना होता है। आप एक काम करेंगे, आप डिफरेंस लेंगे दो दो का, इन दोनों का डिफरेंस बताइए कितना आएगा। पांच में से पांच जीरो, छह में से जीरो छह, छह में से तीन तीन, तेरह सौ सॉरी तैतीस सौ साठ का डिफरेंस आ गया। इन दोनों में डिफरेंस कितना आ रहा है, जीरो चार, बाईस सौ चालीस, बाईस सौ चालीस और तैतीस सौ साठ, डिफरेंस कितना आ रहा है बाईस सौ चालीस और तैतीस सौ साठ। कुछ गलत तो नहीं लिखा, डिफरेंस ये दोनों आ रहा है। अब आपने जो डिफरेंस लिया है ना इन दोनों के बीच, आपको इन दोनों का H C F highest common factor देखना होता है। ऐसा कौन सा नंबर है जिसका भाग बाईस सौ चालीस में भी जाएगा और तैतीस सौ साठ में भी जाएगा। क्या नंबर हो सकता है बताइए? क्या वो नंबर ग्यारह सौ बीस हो सकता है? क्योंकि लगभग नंबर डबल ही दिखाई दे रहा है मुझे। ग्यारह सौ बीस का भाग इसमें दो बार जाएगा और उसमें तीन बार चला जाएगा ना ग्यारह सौ बीस। तो ग्यारह सौ बीस वो नंबर हो गया जिस नंबर की वो कह रहा था। अब इसके अंकों का योग करना है, दो और एक तीन और एक चार।
ये आंसर आ गया। बहुत प्यारा क्वेश्चन है ये, हवा नहीं लगती है एग्जाम में जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, करना क्या है समझ ही नहीं आता है। कुछ देर तक तो पांच मिनट तक पढ़ते रहेंगे, बाद में छोड़ देंगे, बाद में सोचेंगे पहले छोड़ देना चाहिए था। तो तेरह सौ पांच और चार हजार छह सौ पैंसठ, उसके अलावा छह हजार नौ सौ पांच, तीन तीन संख्याओं के जोड़े जनरली इसमें बनते हैं। आपको दो दो के बीच अंतर देखना है, दो दो के बीच अंतर देके उनका एचसीएफ लेना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो इनमें हाईएस्ट जो नंबर कॉमन आ सकता है ग्यारह सौ बीस, दोनों नंबर ग्यारह सौ बीस के मल्टीपल है, ग्यारह सौ बीस के अंकों का योग कितना आ रहा है, चार आ रहा है। ठीक है, और भी आपकी टेस्ट सीरीज में पेपर्स बाकी हैं, एक क्वेश्चन मैं ऐसा फिर से डाल दूंगा जिससे कि आगे आपको इस चीज का एहसास रहे कि ये क्वेश्चन दोबारा कैसे बन सकता है। पंद्रहवां क्वेश्चन भाई, सेकंड पेपर का पांचवा क्वेश्चन, सेकंड पेपर का क्वेश्चन नंबर पांच। किसी प्रतियोगी को एक परीक्षा में बीस प्रतिशत अंक प्राप्त होते हैं, वह तीस अंकों से असफल यानी कि फेल हो जाता है। जब बीस परसेंट नंबर लेके आता है, तीस अंकों से फेल हो रहा है, मतलब जितने नंबर पास होने के लिए चाहिए तीस नंबर कम आ रहे हैं, इसलिए माइनस का तीस में लेके चल रहा हूं। फिर बोल रहा है दूसरा बंदा गया पेपर देने, उसका स्कोर आया बत्तीस परसेंट और वो जो है वो पास हो चुका है बयालीस अंकों से। इसका मतलब प्लस के बयालीस, जितने नंबर पास होने के लिए चाहिए बयालीस नंबर उसके ज्यादा आ रहे हैं, प्लस के बयालीस आ रहा है। तो बताइए पास होने के लिए प्रतिशत कितना चाहिए? वेरी इजी क्वेश्चन, पास होने के लिए प्रतिशत कितना चाहिए फटाफट से बताइए एक बार। देखो जिन्होंने थोड़ी बहुत भी बुद्धि लगाई होगी ना, उन्होंने पेन नहीं चलाया होगा, क्योंकि बुद्धिमान लोग पेन नहीं चलाते हैं। सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा लोग, बीस परसेंट पे फेल हो रहा है, बत्तीस पे पास हो रहा है, मतलब बत्तीस परसेंट लेके आ रहा है तो पास हो रहा है ना, और कितने नंबरों से? बयालीस। तो बत्तीस परसेंट से बीस परसेंट के बीच में आंसर स्कोर आना चाहिए। स्कोर जो आएगा वो बीस और बत्तीस के बीच में आना चाहिए, बीस परसेंट से ज्यादा आना चाहिए, क्योंकि बीस परसेंट आया तो फेल हो जाएगा, बत्तीस से कम आना चाहिए क्योंकि बत्तीस आने पर बहुत ज्यादा स्कोर आ रहा है। तो बीस और बत्तीस के बीच में जो ऑप्शन है वही आंसर है। बीस और बत्तीस के बीच में एक ही ऑप्शन है क्या? ये आंसर था। कुछ आया समझ में क्या कह रहा हूं? बीस परसेंट लाने वाला क्या हो रहा है? फेल हो रहा है। बत्तीस परसेंट लाने वाला नंबर बहुत ज्यादा अंकों से पास हो रहा है। तो हमें तो पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए? पास होने के लिए जो नंबर चाहिए बीस से लेके बत्तीस के बीच में चाहिए। बीस से लेके बत्तीस के बीच में एक ही ऑप्शन है पच्चीस। और ये मैंने ऑप्शन सेट नहीं किया हुआ है, मैं आपको पहले बोल रहा हूँ, ये सारे क्वेश्चंस कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में विद इन फाइव ईयर्स पूछे गए आप लोगों से। तो आप समझिए कि एग्जामिनर भी काफी चेक करना चाहते हैं कि कितना दिमाग हम लोग लगा रहे हैं। अच्छा चलो सुनो, मान लिया ऐसा हो गया कि सर चारों ऑप्शन बीस और बत्तीस के बीच में, तो मेथड हमको आना चाहिए। मेथड मैं आपको बताया तो मेथड क्या है। पहले आप इन दोनों परसेंटेज में अंतर लो, बारह परसेंट का जो अंतर आ रहा है उसकी वजह से नंबरों में अंतर कितने का आ गया? बहत्तर का। कुछ लोग यहां पर भी अंतर बारह का ले लेंगे। भाई माइनस का तीस है, मान लीजिए सौ नंबर पास होने के लिए चाहिए, इस बंदे के नंबर आ रहा है सत्तर, इसके आ रहे हैं एक सौ बयालीस, तो सत्तर और एक सौ बयालीस में अंतर कितने का आएगा? बहत्तर का। तो एक नंबर नेगेटिव है, एक नंबर पॉजिटिव है, तो डिफरेंस निकालने के लिए दोनों नंबर आपस में जुड़ जाते हैं। बारह परसेंट की वजह से बहत्तर आ रहा है तो एक परसेंट की वजह से कितना आएगा? छह आएगा। अगर आपसे पूछता पेपर कितने नंबर का हुआ है, टोटल मार्क्स कितने हैं, टोटल मार्क्स अपने आप में होते हैं सौ परसेंट, तो सौ इंटू छह कितना आ गया? छह सौ आ गया। तो अगर ये पूछता क्वेश्चन में कि पेपर कितने नंबर का है तो मैं कह सकता था कि सर पेपर जो है वो छह सौ नंबर का है। पर इसने क्या पूछा? इसने तो ये पूछा कि पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए। अब सुनिएगा, पास होने के अगर आपको नंबर निकालने हैं तो या तो आप लोग पहले वाला स्कोर पता कर लें या बाद वाला। पहले वाला स्कोर कितना परसेंट है? बीस परसेंट। किसका बीस परसेंट? जितने नंबर का पेपर हुआ है, पेपर हुआ है छह सौ नंबर का, तो छह सौ में से बीस परसेंट लेके आया, छह सौ का बीस परसेंट कितना आएगा? एक सौ बीस। एक सौ बीस नंबर लाने के बावजूद तीस नंबरों से फेल हो रहा है। इसका मतलब पास होने के लिए नंबर कितने चाहिए थे? एक सौ बीस और तीस पचास, डेढ़ सौ नंबर चाहिए थे पास होने के लिए। अगर नंबर पूछता तो आंसर आता डेढ़ सौ, पर उसने लास्ट में परसेंटेज पूछा है, तो आप खुद बताइए कि डेढ़ सौ नंबर पास होने के लिए चाहिए और कितने में से? छह सौ में से, इंटू में कितना? सौ, तो छह से डेढ़ सौ कितनी बार कैंसिल होगा? पच्चीस बार। ये सब घूम फिर करके लास्ट में आंसर कितना आ रहा है? पच्चीस आ रहा है, जिसका अंदाजा हम लोग पहले ही लगा सकते थे कि आंसर बीस से बत्तीस के बीच में आना है, एक ही ऐसा ऑप्शन था पच्चीस। तो इन चीजों से क्या होता है? टाइम बचता है। अगला क्वेश्चन देखें आप लोग, पढ़ो फटाफट से। एक कपड़ा व्यापारी, एक कपड़ा व्यापारी अपने कुल कपड़ों में से आधे कपड़े को बीस प्रतिशत के लाभ पर, अब देखिए आधे का मतलब हो गया वन बाय टू, आधे कपड़ों को बीस के लाभ पर, लाभ वाली चीजों को प्लस में लेके चलना है, हानि वाले को माइनस में, तथा बचा हुए कपड़े के आधे को, बचे हुए कपड़े के आधे को, आधा कपड़ा तो उसने पहले ही बेच दिया, आधा बचा हुआ है उसका भी आधा, तो आधे का आधा कितना आएगा? एक बटे चार, उसको बीस परसेंट की हानि पर, तो बीस माइनस का लेके चल रहा हूं, और शेष कपड़े को लागत मूल्य पर, शेष कपड़ा बचा हुआ है एक बटे चार, लागत मूल्य पर बेचा गया। तो जब भी किसी वस्तु को सीपी पर बेचा जाता है, लागत कीमत पर बेचा जाता है, तो ना तो प्रॉफिट हो सकता है ना लॉस, इसलिए मैंने जीरो से मल्टीप्लाई किया। तो ये जीरो वाला नंबर तो किसी काम का नहीं है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। दो से बीस कितनी बार? दस बार। चार से बीस कितनी बार? पांच बार। दस में से पांच गया, कितना बचा? पांच percent loss, option number sorry profit. दस में से पांच प्लस का पांच आ रहा है, पांच percent profit, option number A आपका आंसर है। कुछ आई बात समझ? ठीक है, बता दो भाई।
वार्षिक रूप से संयोजित क्वेश्चन नंबर 17, वार्षिक रूप से संयोजित तीन हजार रुपए की राशि एक्स परसेंट की दर पर तीन साल में तीन हजार नौ सौ तिरानवे हो जाती है, एक्स का मान क्या है? कभी भी आपको सीआई वाले क्वेश्चन में प्रिंसिपल और अमाउंट दोनों पता हो, जैसे कि प्रिंसिपल तीन हजार है और अमाउंट है तीन हजार नौ सौ तिरानवे, तो आप उनका रेशो लेने की कोशिश किया करो। इनका अगर मैं रेशो लूंगा तो सर तीन का मल्टीपल है हजार बार और ये तीन का मल्टीपल है तेरह सौ इकतीस बार, तो ये आ गया हजार और ये आ गया तेरह सौ इकतीस। टाइमिंग कितने साल दिया हुआ है? तीन साल। तो या तो आपको टाइम देकर के रेट पूछेगा या रेट देकर के आपसे टाइम पूछेगा। तो टाइमिंग अगर तीन साल है तो आपको ये देखना है कि ये किसका क्यूब है। तो आप कहेंगे सर ये दोनों क्यूब हैं किस किस के, हजार तो दस का और तेरह सौ इकतीस ग्यारह का। मैंने क्यों चेक किया क्यूब है? टाइमिंग तीन साल है, अगर दो साल होगा तो किसी ना किसी का स्क्वायर आपको जरूर मिलेगा। तो दस से अगर ग्यारह करना है तो एक रुपए का ब्याज मिलेगा दस के ऊपर, इंटू में सौ, रेट आपकी आ चुकी है टेन परसेंट। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर है। तो ये सातवां क्वेश्चन था सेकंड पेपर का। क्वेश्चन नंबर एट्थ देखिए भाई, अट्ठारहवां क्वेश्चन, और पेन चलाओ फटाफट से ट्राई करो भाई जिन लोगों ने ट्राई नहीं किया। क्वेश्चन नंबर अठारह फटाफट से आंसर दे दो। ए पचपन तिरपन या बी? ए आएगा, ए आएगा पक्का। कैसे करना है उसको, कैसे क्या करना, सबको दिख रहा है। पहले तो उसकी शक्ल सुधारो। ए बी सी ये दिया हुआ है एक बटे चार, एक बटे छह, सात बटे बारह। इसका एलसीएम लेंगे तो बारह आएगा, सबको बारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार तिया बारह, छह दूनी बारह, बारह से बारह कैंसिल होगा, क्या बचेगा सात। तो एक तरीके से प्रॉफिट बटना चाहिए था तीन अनुपात दो अनुपात सात में, इसी में बटना चाहिए था। अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, सी चला गया और सी के हिस्से को उन्होंने चार अनुपात पांच के अनुपात में बांट लिया। अच्छा सी का हिस्सा है कितना, सात, तो सात को अगर मैं चार रेशो पांच में बांटूं तो कितना कितना आएगा, पहला हिस्सा आ जाएगा चार बटे में अनुपातों का योग नौ इंटू सात, और दूसरा हिस्सा आ जाएगा पांच अनुपातों का योग नौ इंटू सात, तो ये तो आ जाएगा अट्ठाईस बटे नौ और ये आ जाएगा पैंतीस बटे नौ। ये तो सी के हिस्से में से इनको मिलने वाला हिस्सा है। अच्छा शुरुआत में भी तो इनको कुछ ना कुछ मिला था, ए को कितना मिला था तीन, ए को तीन मिला था, तो ए के पास हिस्सा हो जाएगा तीन और प्लस में ये वाला पार्ट अट्ठाईस बटे नौ, तीन प्लस अट्ठाईस बटे नौ। अच्छा बी को कितना हिस्सा मिलेगा बताओ, बी को दो तो पहले से मिल रहा है और ये पैंतीस बटे नौ और मिल जाएगा, तो two plus thirty five by nine. अब नाइन तो एलसीएम आ जाएगा दोनों तरफ, नौ से नौ तो कैंसिल हो जाएगा, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस और अट्ठाईस कितने होंगे, पचपन होंगे, और यहां नौ दूनी अट्ठारह, पैंतीस और अठारह तिरपन होंगे। बिल्कुल सही आंसर है ए ऑप्शन, पचपन अनुपात तिरपन। और कोई तरीका इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का? कैसे किया था आप लोगों ने बताओ? है तूने सेकंड पेपर भी नहीं दिया क्या भाई? शायद नहीं दिया, अभी कंफर्म ही नहीं है, दिया नहीं दिया, क्यों, क्यों नहीं दिया, क्या रीजन हो गया डी ग्रुप? ठीक है, आंसर आ जाएगा आपका पचपन अनुपात तिरपन। अगला क्वेश्चन देखें आप लोग, नाइनटीन। एक व्यक्ति अपनी जायदाद को इस प्रकार से बांटा, कैसे बांटा भाई जायदाद को? जायदाद को ऐसे बांटा कि उसके बेटे और उसकी पत्नी, देखिए पुत्र और पत्नी, जायदाद का भाई बंटवारा हो रहा है, ध्यान से सुनना, पुत्र और पत्नी और उसकी पत्नी और उसकी पुत्री, पत्नी और उसकी पुत्री के बीच पैसे का अनुपात है तीन अनुपात एक। तो पहले उसने बेटे और पत्नी में पैसा बांटा तीन अनुपात एक में, फिर पत्नी और पुत्री में पैसा बांटा तीन अनुपात एक में। तीन अनुपात एक एक ही बार लिखा हुआ है, जबकि बंटवारा दो बार हुआ है। इसका मतलब तीन अनुपात एक को आपको दो बार काम में लेके चलना है। ये लैंग्वेज समझनी है भैया, एग्जाम में पूछा जा चुका है। अब हम लोग कैसे कंबाइंड रेशियो निकालेंगे, एक के आगे एक आएगा, तीन से पहले तीन आएगा, तो यह आ गया तीन इंटू तीन नौ, यह आ गया तीन इंटू एक तीन, और यह आ जाएगा एक इंटू एक एक। ये पैसे का बंटवारा हो चुका है किस किस में, बेटे, पत्नी और पुत्री के बीच नौ अनुपात तीन अनुपात एक। अब यह बोल रहा है कि उसकी पुत्री को, उसकी पुत्री को उसके पुत्र से, ध्यान से सुनना, पुत्री को उसके पुत्र से दस हजार रुपए कम मिलते हैं। अच्छा रेशो में लिख देता हूं, ये पुत्र है, ये पत्नी है और ये पुत्री है। तो क्वेश्चन ये बोल रहा है पुत्री को उसके पुत्र से दस हजार रुपए कम मिलते हैं। आपके हिसाब से पुत्री को मिल रहा है एक रुपए और पुत्र को मिल रहा है नौ रुपए, तो एक जो है वो नौ से कितना कम है, आठ, और क्वेश्चन के हिसाब से वो कम है दस हजार। आठ का मान दस हजार आ गया। तो बताइए कुल जायदाद कितनी थी? तो कुल जायदाद थी नौ और एक दस और तीन तेरह, आठ का मान दस हजार, तो तेरह की वैल्यू निकालनी है। निकाल लो भैया कितनी आ रही है। आठ की वैल्यू दस हजार, तो आपसे पूछा गया तेरह की वैल्यू कितनी आएगी। निकाल लेंगे हम लोग तेरह की वैल्यू, आठ का मान दस हजार, एक का मान निकाल के तेरह से मल्टीप्लाई कर देना, सोलह हजार दो सौ पचास। ये आ गई कुल जायदाद, ज्यादा नहीं है पर जो भी है यही बंटवारा हुआ है। एक ये क्वेश्चन ठीक ठाक क्वेश्चन था करने लायक। क्वेश्चन नंबर बीस फटाफट से देखिए।
ए और बी शेष कार्य को, ये पेश नहीं है, ए और बी शेष कार्य को सात दिनों में करने के लिए रेडी होते हैं, जबकि सैंतीस बटे सौ भाग पहले ही पूरा हो चुका है। सैंतीस बटे सौ भाग पूरा हो चुका है, मतलब कि अगर मैं सौ को टोटल वर्क मान लूं तो सौ में से सैंतीस काम हो चुका है, सौ में से सैंतीस काम हो चुका है तो बचा कितना, तिरसठ। इस तिरसठ काम को ध्यान देना भाई, तिरसठ काम को ए और बी ने कितने दिनों में किया, सात दिनों में। क्वेश्चन यही तो कह रहा है, शेष काम को सात दिनों में पूरा करते हैं, जबकि सैंतीस काम हो चुका है। ठीक है भाई, ए द्वारा पांच दिनों में किया गया काम बी द्वारा चार दिनों में किए गए काम के बराबर है। देखो ए जो है पांच दिनों में जितना काम करता है बराबर है बी के द्वारा चार दिनों में किए गए कार्य के। तो यहां से अगर मैं ए और बी की क्षमता का अनुपात पता लगाना चाहूं तो रेशो निकालते समय चीजें बदल जाती हैं। ए के बराबर में क्या आ जाएगा चार और बी के बराबर में क्या है पांच, तो क्षमता का अनुपात कितना आ जाएगा बताओ, चार अनुपात पांच। एफिशिएंसी का जो रेशो आ रहा है वो चार अनुपात पांच आ रहा है। तो आपसे क्या पूछा गया, संपूर्ण कार्य को पूरा करने के लिए तेज कार्य करने वाले कामगार को कितने दिन लगेंगे। वो देखो भाई, तेज जो बंदा काम कर रहा है वो बंदा तेज काम करेगा जिसकी क्षमता ज्यादा है। क्षमता किसकी ज्यादा है, बी की क्षमता ज्यादा है, तो बी को समय कितना लगेगा, दिन कितने लगेंगे। समय होता है कार्य बटे क्षमता। कार्य मैंने सौ मान लिया था, क्षमता आप बता रहे पांच आ रही है, तो कितने दिन लगेंगे, बीस दिन। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर, बीस दिन क्वेश्चन का आंसर आ रहा है। जितने सेंटेंस थे उतने सेकंड्स का भी समय नहीं लगा क्वेश्चन का आंसर देने में। आंसर कितना आ गया आपका, बीस आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये पेपर वन पेपर टू का ANALYSIS था। आप में से काफी लोगों ने पेपर दिया होगा, जिनको जो भी डाउट्स थे वो क्लियर हो चुके होंगे। अभी आपको अगले सेशन में पेपर थ्री पेपर चार का सॉल्यूशन मिल जाएगा। दो दो पेपर्स का कंबाइंड सॉल्यूशन मैं आपको करा दूंगा, एक भी डाउट नहीं रहेगा। फिर भी आप में से किसी भी स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि सर हमने सॉल्यूशन तो देखा पर बात थोड़ी कम जमी या कम समझ में आई, तो आप बिल्कुल ऑफलाइन आकर के उन डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। Thank you so much.